Kp astrology बेस्ड है प्रॉमिस्ड इवेंट्स के ऊपर। अगर आप कोई इवेंट के बारे में इंक्वायरी कर रहे हो कि भाई मेरी प्रमोशन होगी, तो उसके लिए हमारे पास दो से ग्यारह अवेलेबल होना चाहिए टेंथ कस्पल सबलॉर्ड में। री मैरिज के केस में नाइन्थ कस्पल सबलॉर्ड जो है वो सात ग्यारह दिखाना चाहिए, तो आपकी री मैरिज होगी। इसको हम प्रॉपरली टाइम भी कर पाएंगे, कौन से साल में होगी, कौन से महीने के आसपास इवेंट हो सकता है। और कोई बहुत ज़्यादा रिसर्च करवाना चाहे तो वो हम हफ्ते तक, दिन तक भी पहुंच सकते हैं कि ये इवेंट आपका कब होगा। केपी में कोई ऐसा स्कोप नहीं है कि भाई आप ये पूजा कर लो तो जो इवेंट नहीं भाग्य में लिखा वो भी हो जाएगा, ऐसा हम लोग बिल्कुल नहीं कहते हैं। तो जो ऐसा कहते हैं वो सिर्फ एक बिज़नेस कर रहे हैं और वो दो हज़ार की पूजा को फिर एक एक लाख की पूजा में कन्वर्ट करके वो लोग सेल करते हैं, तो वो गलत बात है। ऐसी फेक प्रैक्टिस से आपने बचना है। ट्रू एस्ट्रोलॉजी प्रैक्टिशनर अपने समय की कदर करेगा, राइट। वो पंद्रह सौ, दो हज़ार जो भी वो चार्ज कर रहा है वो अपनी रिसर्च का कर रहा है, ठीक है। उसने जो इतने सालों का अनुभव लिया, ज्ञान लिया, तो वो आप पे कर दोगे तो आप।